देवी तारा दूसरी महांपित्या मानी जाती हैं जो मा सती के शरी से प्रकट हुई थी। इनका रूप भी भीजन बदोस्टों का सहार करने बाला है। इसलिए इन्हीं मा काली के समान ही माना गया है। दोनों ही देवियों को चित वस्था में लेटी भवान शिव के उपर खड़े हुए तथा जीबाब बाहर की हुए दरशाया जाता है। हलांकि देवी काली को श्याम बन तथा देवी तारा को नेल बन सो रूप में बनित किया जाता है। मा तारा का शरीर नील बन का होने के कारण उन्हें नील सरस्वती भी कहा जाता है सबसे पहले महारीशी बशिष्ट ने देवी तारा की अराधना गी थी देवी तारा की तीन रूप हैं पहला तारा, दूसरा एक चटा और तीसरा नील सरस्वती माता रानी के इस रूप ने भगवान शिप को स्तनपान करवाया था इसलिए इन्हें शिप की मा की उपाधी भी प्राप्त है कालांतर में स्मुद्र मन्थन के समय हलाहल बिश प्रकट हुआ जिसके प्रभाव से स्रिष्टी की रक्षा करने ही तो भगवान शिप ने उस बिश का पान कर लिया किन्तु भगवान शिप उस बिश के शक्ति शाली प्रभाव से मुर्चित होने लगे उसी समय देवी तुर्गा देवी तारा के रूप में प्रकट हुई तथा बिश को प्रभाव हीन करने ही तो भगवान शिव को अपनी गोद में लेकर स्तनपान कराया जिससे भगवान शिव पर बिश का प्रभाव कम हुआ